Hello Friends! मेरा नमानुग भूमा चौती है रोइस चैनी में आपका सौब्यत है तो चलिए आज मैं आपको बहुत एक एक एकसेलेंट काजल है उसके बारे में बता रही हूँ उसका मैं रिव्यू तो करूँगी करूँगी साथ में उसका डेमो भी करेंगे मैं आपको लगा कर भी दिखाऊंगी कि वो किस तरीके से काम करता है उसके अलावा उसके multiple uses के बारे में भी हम बात करेंगे तो चलिए फ्रें स्टार्ट करेंगे आज मैं आपको Faces Company के Intense Gel काजल के बारे में बताऊंगी तो चलिए देखते हैं इसके बारे में क्या के लिखा है ये made in Germany है और इसका है one stroke application है waterproof है, smudge proof है, dermatologically tested and approved है उसके इलावा soft and creamy है, super long wear है and intense black finish है इसका तो चलिए फ्रेंट्स अब इसको खोल के देखते है ये इस तरह का है ये काजल ये इधर इसकी pencil है और इधर साथ में इसके smudgeर दिया हुआ है हमें बहुत ही अच्छा creamy finish है इसका black color में बहुत अच्छा इस तरीके से आइस के अंदर तो हमने इसे काजल लगाई लिया उसके बाद हम इसको ऊपर as a liner भी लगा सकते हैं इसको हम as a liner भी लगा सकते हैं इसके अलाबह इस काजल को हम as a eyebrow pencil भी यूज कर सकते हैं बहुत हलका सा stroke में इसका हो जाएगा और इसके बाद इसके साथ ही जो smudgeर है इससे हम अपनी eyebrows को fill कर सकते हैं आपने पूछा भी तक कमेंट में कि मैं अपनी eyebrows को किससे fill करती हूँ मैं इसका जो smudgeर है इससे मैं अपनी eyebrows को fill करती हूँ इसी काजल के साथ ही यह smudgeर भी है इसके साथ इसके uses में यह भी mention है कि draw along the water line and use a smudger at the back of the kajal to achieve smoky eyes हम इसके smudgeर को पीछे से हम काजल के भी use कर सकते हैं एक smoky eye effect देने के लिए इस तरीके से तो friends अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा चैनल को जल्दी से subscribe कर लिजिए और उसके साथ जो bell icon है उसको आप जरूर प्रेस करिएगा मेरी वीडियो को आप share भी जरूर कीजेगा हम जल्दी ही मिलते हैं एक और exciting वीडियो के साथ में तब तक love you all, bye, take good care of yourself मुझ कर दक okay मुझ कर कर दो प्त्री चाल